So good morning everyone, today we will discuss how to crack CSIR NET without coaching. ठीक, coaching के बिना हम लोग CSIR NET कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक, उसके लिए कौन-कौन सी स्ट्रेटजी आपको अपनानी पड़ेगी या कौन-कौन से प्लान आपको तैयार करने पड़ेंगे जिससे आप लोगों का CSIR NET easily हो जाएगा। ठीक, क्योंकि मैं भी चार बार CSIR NET qualify हूँ, तो मैंने कैसे CSIR NET qualify किया, ठीक, कौन-कौन सी बुक्स पढ़ी, ठीक, या कौन, कौन सा टाइम टेबल फॉलो किया, ठीक, कितने बार रिपीट किया, कौन-कौन से पेपर कितने साल के, कितने साल पहले के पेपर मैंने रिपीट किए, ठीक है, वो सबके सब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ठीक, अगर आप एमएससी कर चुके हैं, एमएससी के स्टूडेंट हैं और CSIR NET qualify करना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले जो आपको ज़रूरत है कि वो सिलेबस। ठीक, आप लोग CSIR के वेबसाइट में जाइए, सबसे पहले सिलेबस डाउनलोड कर दीजिए। ठीक, सिलेबस डाउनलोड करने के बाद आप उसको अच्छे से पढ़ेंगे एक बार, ठीक है, उसमें आपको बहुत सारे टॉपिक ऐसे दिखेंगे जो आपने बीएससी लेवल में या एमएससी लेवल में पढ़े हुए हैं। ठीक, उससे क्या हुआ कि आपको मोटिवेट, मोटिवेशन मिलेगा कि ये टॉपिक तो हाँ भाई मैंने एमएससी में पढ़ा है, बीएससी में पढ़ा तो मैं कुछ कर सकता हूँ। ठीक है, उसको यूज़ करके अगर सिलेबस डाउनलोड कर दिया, फिर आपके पास जो दूसरी चीज़ है वो होना चाहिए आपके पास स्टडी मटेरियल। ठीक, स्टडी मटेरियल बोले तो आपके पास एमएससी लेवल की बुक्स तो होती है, ठीक है, कुछ रेफरेंस बुक्स फॉर राइटर की है, मैं आपको उसके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा। ठीक है, तो ये बुक्स पहले आप ले लीजिए, बुक्स <coughs> का कलेक्शन ले लीजिए, कौन-कौन सी बुक ज़रूरत है, कौन-कौन सी, ठीक, जिससे हमको एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते हैं। ठीक, उसके बाद जो चीज़ हमको ज़रूरी है वो चाहिए नोट्स। नोट्स ये वाली बात क्या है कि सब लोग बना कहते हैं भाई नोट्स ले लो या नोट्स बना लो अपनी खुद से, आप बुक लोगे तो नोट्स बना लोगे, वो सिंपल है। ठीक, पर अगर आप कहीं पर आ, किसी की पुराने स्टूडेंट के जो CSIR NET qualified है उसके नोट्स मिल जाएँ आपको, ठीक, वो कहाँ पर मिल सकते हैं आपको, या तो वही वो स्टूडेंट के पास ही मिलेंगे जो CSIR NET qualify किया है, या आप दिल्ली में जाइए, ठीक, जी एस राय में, वहाँ पर बहुत सारी coaching इंस्टीट्यूट है यहाँ पर CSIR NET के, तो वहाँ से आप लोग कॉपी, वहाँ पर जो है फ़ोटो कॉपी की बहुत सारी छोटी छोटी दुकानें होती है, वहाँ से ले लो, पुराने बच्चों के नोट्स वहाँ पर मिल जाते हैं। ठीक है, उससे क्या हुआ कि आपको पता चल जाएगा कि उन्होंने क्या क्या पढ़ के वो लोग क्वालिफाई हुए। ठीक, और उसके बाद नेक्स्ट है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर। ठीक है, ये क्वेश्चन पेपर भी वहीं पर मिल जाएंगे आपको, आजकल तो ऑनलाइन भी आप ले सकते हैं। ठीक है, ये पेपर लेने क्यों ज़रूरी है, नंबर एक कि अगर आप सिलेबस में यूनिट देखेंगे तो वहाँ पर थर्टी नाइन यूनिट है, ठीक है, उनचालीस यूनिट है, तो उनचालीस यूनिट को पढ़ना वैसे बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क है। ठीक, तो उनचालीस यूनिट को ना पढ़ा जाए उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा कि जो प्रीवियस ईयर के पेपर है, पाँच साल पीछे के जो पेपर है, उनको हम लोग एक बार एनालाइज कर लेंगे, उनको अच्छे से देख लेंगे।
उसमें से क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि कौन सा, कौन से टॉपिक से क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हैं, आपको सिर्फ वही टॉपिक अच्छे से कवर कर रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद जो भी टॉपिक्स हैं उनको आप छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। आप वहाँ से गेट के पेपर ले लीजिए पुराने, ठीक, या कहीं पर आईआईटी जो वहाँ पर पीएचडी के एंट्रेंस के एग्जामिनेशन होते हैं वो ले लीजिए, आईआईटी जैम के पेपर ले लीजिए और csir net के पेपर लीजिए। तो सिर्फ उनको सॉल्व करना है, उनको सॉल्व करना क्या, उसको देखना है एक बार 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 उस पैटर्न को। आप देखो कि एक ही पैटर्न से csir net question पूछता है, एक ही टॉपिक से पूछता है, थोड़ा चेंज करके पूछता है, ठीक है। उससे अनुमान लग जाएगा कि आपको क्या क्या छोड़ने हैं करके, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद एनालिसिस करना है पेपर, अगर आपने पेपर देख लिया तो आपको पता चल जाएगा कौन सा टॉपिक आपको पढ़ना है, ठीक है, कौन सा टॉपिक छोड़ना है। क्योंकि सबसे मेन चीज़ क्या है कि उनचालीस जो टॉपिक्स हैं या यूनिट्स हैं वो आप नहीं पढ़ पाओगे। तो यहाँ पर एक चीज़ है कि पढ़ना है तो ज़रूरी है, पर क्या छोड़ना है वो भी ज़रूरी रहता है, ठीक है। उससे हमारा क्या हुआ कि हमको पता कि इतने इतने यूनिट्स हमको अच्छे से पढ़ने हैं, ठीक है। उसके बाद क्या लिखना है, सेलेक्टिव स्टडी। सेलेक्टिव स्टडी मैं बता चुका हूँ कि क्या छोड़ना है या क्या पढ़ना है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। वो पता कैसे चलेगा आपको कि क्या छोड़ना है क्या पढ़ना है, वो आप पेपर के प्रीवियस ईयर के जब पेपर देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए हैं, ठीक है। उन्हीं टॉपिक्स पर ज़्यादा फोकस करना है और टॉपिक्स आप छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है रिवीजन। जो रिवीजन है ये पार्ट सबसे ज़्यादा रहता है, क्योंकि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री यहाँ पर एक ऐसी चीज़ है, अगर मैं मैं तो केमिकल साइंस से हूँ, केमिस्ट्री की बात कर रहा हूँ, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ऐसी चीज़ है अगर आप उसको रिपीट ना करो तो आप भूल जाओगे, ठीक है। तो रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। जब मैंने भी csir net qualify किया था तो मेरे पास खुद के बनाए हुए नोट्स थे और पुराने बच्चों के भी नोट्स थे, तो आ, मैंने इतना रिवीजन किया था कि मुझे पता था कि इस पेज नंबर में ये वाला रिएक्शन है, इस पेज नंबर में ये वाली नेम रिएक्शन है, इतना मैंने रिपीट किया था। उससे क्या होता है कि अगर आपको रिवीजन करा आपने, ठीक है, रिवीजन करने से आपको क्या होगा कि अगर जब एग्जामिनेशन जाएंगे तो आप सेल्फ कॉन्फिडेंस के जा जाएंगे कि मैंने ये अच्छे से करा है, ठीक है। तो उससे आप क्वेश्चन ईजिली कर सकते हैं कोई से भी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कि इन चीज़ को पहले सिलेबस लाओ, फिर स्टडी मटेरियल का होना ज़रूरी है, तभी पढ़ पाओगे आप। उन पेपर का एनालिसिस करो, उससे पता चल जाएगा कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कौन सा छोड़ना है, कौन सा पढ़ना है, ठीक है। सेलेक्टिव स्टडी बोल दिया। और रिवीजन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रिवीजन। अगर आप हंड्रेड परसेंट पढ़ रहे हो, हंड्रेड मतलब एक दिन का अगर आप हंड्रेड परसेंट दे रहे हो तो उसमें से आपको क्या करना है कि सिक्सटी परसेंट न्यू पढ़ना है, फोर्टी परसेंट ओल्ड, मतलब रिवीजन करना है एक दिन पहले का, ठीक है। अब मैं आपके इसके बाद एक वीडियो बना दूंगा जिसमें आपके रेफरेंस बुक्स के बारे में और यहाँ कौन सी इंपॉर्टेंट यूनिट है जो csir net के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक। तो इन चीज़ को आप फॉलो करके, ठीक, और अच्छा सा टाइम टेबल बना के पर डे छः सात घंटा पढ़ के आप csir net easily कुछ ईजिली क्वालिफाई कर सकते हो, ठीक है, बिना coaching के।